कोई भी चैप्टर स्टार्ट करने के लिए आपको उसके बेसिक्स पता होना बहुत ज़रूरी है। जैसे मान लो ए नाम का कोई आदमी है, can complete a work in 2 days. मान लो ए नाम के आदमी 2 दिन में काम खत्म कर रहा है, तो सीधी सी बात है वन डे वर्क कितना होगा इसका, one day work of A कितना होगा, 1/2। भाई अगर 2 दिन में काम खत्म कर रहा है तो एक दिन में कितना करेगा, 1/2। अच्छा, अगर बी नाम का आदमी काम खत्म कर रहा है कितने दिन में, 23 डेज में, तो वन डे में कितना करेगा ये, one day work of B कितना होगा, 1/23। अच्छा, अगर सी का, सीज वन डे वर्क मान लो है आपका 1/50, कितना है, 1/50, तो इसका मतलब यह है C can complete, C can complete the work in, the work in 50 days. तो कंसेप्ट बस इतना है, अगर दो दिन, दो दिन में काम खत्म कर रहा है ए, तो वन डे में करेगा 1/2, अगर बी काम खत्म कर रहा है 23 दिन में तो वन डे में करेगा 1/23। अगर सी का एक दिन का काम 1/50 है तो सी काम खत्म कर देगा 50 दिन में। बस इसी कंसेप्ट का इस्तेमाल है पूरे चैप्टर के अंदर। अगर आपके बेसिक सारे क्लियर हैं तो क्वेश्चंस करने में काफ़ी आसानी होगी और जल्दी होंगे। इस क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे करते हैं इसको। A can do a job in 12 days. सबसे पहले क्या करेंगे हम, हम ए को मान लेंगे ए का वन डे वर्क। क्या करेंगे हम, कैपिटल ए को ही मान लेंगे ए का वन डे वर्क। अगर ये 12 दिन में काम खत्म कर रहा है तो एक दिन में कितना करेगा, one by twelve, one by twelve. अच्छा, B can do the same work in 6 days, तो जब 6 दिन में काम खत्म कर रहा है तो एक दिन में कितना करेगा, 1/6। अब ये कह रहे हैं अगर दोनों साथ, साथ काम करें तो कितने दिन में काम खत्म कर देंगे। तो मैं क्या करूंगा, मैं वन डे वर्क निकाल लूंगा दोनों का। One day work, one day work of A and B कितना होगा भाई, ये काम और ये काम, तो 1/12 तो उसने करा ए ने, अच्छा बी ने कितना करा 1/6, कितना हो गया One by four. अच्छा, एक दिन में दोनों ए एंड बी काम खत्म कर रहे हैं वन बाय फोर। कितना कर रहे हैं? One by four. तो इस फोर को आप उठा के यहाँ ले आइए, यहाँ ले आइए फोर को, तो कितना हो गया? फोर डेज। ये कितना हो गया भाई? फोर इंटू वन कितना हो गया? Four days. तो four days work of A and B कितना हो जाएगा? यहाँ पे कितना बचा? वन। और जब यहाँ पर वन आया तो इसका मतलब काम खत्म हो गया। तो इसका मतलब यह है चार दिन में ए और बी अगर साथ काम करेंगे तो काम खत्म हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। A can do a job in ten days. तो हम क्या करेंगे? ए का वन डे वर्क जो हमने ए माना वो कितना हो जाएगा? One upon ten. अच्छा, B can do the same job in twelve days, तो बी ने कितना काम किया? One by twelve, one day. और सी का वन डे कितना होगा? One upon fifteen. In how many days they will finish the work together. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम इन तीनों का निकालेंगे वन डे वर्क तीनों का। तो वन डे वर्क कितना होगा? One day work of A B and C कितना होगा? तीनों का वर्क ऐड कर दें। अब कैसे करेंगे इसको, कितना एलसीएम आएगा? सिक्सटी। तो six plus five plus four कितना हो गया? फिफ्टीन। फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन फोर जा। तो इसका मतलब ये हुआ one day work of A B and C कितना हो गया आपका? वन बाय फोर। यानी कि एक दिन में ये काम कर रहे हैं वन बाय फोर। अब यहां पर आपको लाना है वन, क्योंकि आपको कराना है कंप्लीट वर्क। तो मैं क्या करूंगा, वन अपॉन फोर को मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा फोर से यहां और फोर से यहां, तो यहां कितना हो जाएगा? तो four days work of A B C equal to one. तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा पहले से अलग है। इसमें क्या है, A is thrice efficient as B. इसका मतलब ये है ए जो है वो बी का तीन गुना काम कर रहा है एक दिन में। मतलब बी अगर एक दिन में काम कर रहा है तो उसका तीन गुना काम कर रहा है ए। तो इसको लिखने का तरीका क्या है, ए को मैंने माना ए का वन डे वर्क, और ए का वन डे वर्क बराबर है थ्री टाइम्स ऑफ बी। तो पहली क्वेश्चन ये थी आपकी। और दूसरे में A A takes twenty days to do the job, A takes twenty days, तो ए का वन डे वर्क कितना हुआ, कितना हुआ? One by twenty.
अब ये आपसे पूछ रहा है then in how many days B can finish the same job. अच्छा, अगर ए की वैल्यू यहाँ पुट कर दें हम, क्योंकि ये वन डे वर्क है, तो one by twenty equal to three B, तो बी कितना आ गया यहाँ से, वन बाई सिक्सटी। अच्छा, बी क्या है, बी है बी का वन डे वर्क कितना है, वन बाई सिक्सटी। ये आपका वन डे वर्क है, one day work of B है ये। जब one day work of B one by sixty है तो इसका मतलब ये यहाँ, यहाँ पे आपको क्या लाना है, वन। तो सिक्सटी से मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे और सिक्सटी से यहाँ करेंगे मल्टीप्लाई, तो इसका मतलब ये हुआ sixty days work of B कितना हो जाएगा, वन। इसका मतलब साठ दिन में काम पूरा कर देगा ये। तो चलिए शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को। A is twice as good as workman as B, इसका मतलब क्या हुआ, ए इज ट्वाइस, तो A equal to two B, equation first खत्म। और able to finish a piece of work in thirty days less than B, इसका मतलब ये है अगर बी आपका, बी आपका एक्स डेज में काम पूरा कर रहा है, क्या कर रहा है, बी कर रहा है एक्स डेज में काम कंप्लीट, तो इसका मतलब ए करेगा आपका कितना, थर्टी डेज कम। बताओ, तो इसका मतलब क्या हुआ, ए का वन डे वर्क कितना हो गया, one upon x minus thirty, और बी का वन अपॉन एक्स। अगर हम इस वाली इक्वेशन को इस वाली इक्वेशन को पहली वाले में सब्स्टिट्यूट कर दें तो कितना आएगा आपका, तो one upon x minus thirty equal to two into one upon x. तो आपको निकालना है एक्स, तो एक्स यहाँ गया टू एक्स माइनस सिक्सटी, तो एक्स बराबर कितना आ गया, एक्स बराबर सिक्सटी। इसका मतलब ये है बी आपका साठ दिन में काम खत्म कर देगा और ए काम खत्म कर देगा आपका थर्टी डेज में। Takes thirty days, B takes sixty days. अभी आपसे कह रहा है in how many days they can complete the work complete. तो अब हम क्या करेंगे, हम निकालेंगे इसके अंदर one day work of both, one day work of A and B कितना होगा, कितना होगा, one upon thirty plus one upon sixty, sixty LCM आ गया और यहाँ पर थ्री आ गया, कितना आ गया वन अपॉन ट्वेंटी, यानी कि one day work of A and B कितना है वन बाई ट्वेंटी। ये क्या है आपका one day work of कितना है? तो one day work of A and B कितना आ गया? वन अपॉइंट ट्वेंटी अच्छा अब यहाँ पे क्या करेंगे हम? ट्वेंटी से मल्टीप्लाई यहाँ, ट्वेंटी से यहाँ। तो इसका मतलब ये बीस दिन के अंदर ये दोनों काम खत्म कर देंगे, क्योंकि यहाँ पर बना चुका ना। If twenty person can do a piece of work in seven days, तो ये क्वेश्चन पिछले वाले क्वेश्चन का थोड़ा अलग है। Twenty person can do a piece of work in seven days, अच्छा, then calculate the number of person required to complete the work in twenty eight days. देखिए क्वेश्चन करने के काफी मेथड है, इसका मेरे पास एक आसान तरीका भी है, चलिए उसे बाद में देखेंगे, पहले हम अपना मेथड देखते हैं। अच्छा, तो ट्वेंटी पर्सन का वन डे वर्क कितना होगा? वन बाय सेवन, क्योंकि बीस आदमी सात दिन में काम खत्म कर रहे हैं, तो इसका मतलब एक दिन में कितना करेंगे? One by one by seven. अच्छा, तो ये आपका वन डे वर्क है, ये क्या है? One day work of twenty person. अच्छा, मुझे बताना अगर one day work of one person कितना हो गया? देखो ट्वेंटी का डिवाइड यहाँ करा और ट्वेंटी का डिवाइड आपने यहाँ करा, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? वन आ जाएगा, तो इसलिए यहाँ पर वन आ गया। तो यहाँ पे कितना हो गया आपका? सेवन टू फोर्टीन। तो one day work of one person कितना आ गया? वन अपॉन वन फोर्टी। अच्छा, अब देखो इसने क्या कहा, calculate the number of person, यानी कि आपको पर्सन निकालने हैं कितने, to complete the work in twenty eight days. अच्छा, आपको ट्वेंटी एट डेज दे रखे हैं, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर ट्वेंटी एट के मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे, twenty eight days work of one person, one person कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट के मल्टीप्लाई यहाँ, ट्वेंटी एट की यहाँ, I think five times, तो कितना हो गया वन अपॉइंट फाइव। अच्छा, अब यहाँ पर आपके डेज तो फिक्स है ट्वेंटी एट डेज, लेकिन यहाँ पर आपको लाना वन, तो हम क्या करेंगे भाई, फाइव के मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे, लेकिन यहाँ पर हम कर नहीं सकते फाइव के मल्टीप्लाई, तो इसका मतलब फाइव के मल्टीप्लाई हम कर देंगे यहाँ पर, तो कितना हो जाएगा, तो twenty eight days work of five person कितना हो गया आपका, वन हो गया। इसका मतलब काम खत्म हो गया। इसका मतलब आंसर क्या है, फाइव परसेंट। अच्छा, इस क्वेश्चन का सेकंड मेथड देखते हैं जरा।
सेकेंड मेथड काफ़ी सिंपल है, M one D one equal to M two D two. कितने मैन है? ट्वेंटी, और डेज कितने हैं पहले? सेवन। अब पर्सन आपको निकालने हैं, डेज कितने हैं? ट्वेंटी एट। सेवन वन जा सेवन फोर जा, और फोर वन जा फोर फाइव जा, तो एम टू कितना आ गया? फाइव आ गया। तो कहीं कहीं तो ये मेथड आसान है, लेकिन जो क्वेश्चंस का लेवल अगर अच्छा हुआ तो I think इस मेथड के ऊपर क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे कि सीधे सीधे क्वेश्चन पूछिए। काफ़ी आसान सवाल है और CAT में।